बिहार में 40 सीटों पर महागठबंधन चुनाव लड़ रहा है और Rahul Gandhi ने अब तक सिर्फ एक रैली की है। इस बार चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने सवाल उठाए हैं। गुरुवार 25 अप्रैल को बयान जारी करते हुए प्रशांत किशोर ने कहा कि Rahul Gandhi को बिहार से क्या मतलब है, बिहार के किसी मुद्दे पर कभी बोलते हुए सुना है? पिछली बार उन्हें बिहार में कब देखा था? जो आदमी अपने जीवन में बिहार के चार जिलों का नाम तक नहीं जानता, उससे बिहार के बारे में क्या सवाल करें। जन सुराज पदयात्रा के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने बिहार के संदर्भ में Rahul Gandhi और Congress पर हमला करते हुए कहा कि Congress ने तो 40 सालों तक बिहार को बर्बाद किया है। यही कारण है कि बिहार की जनता ने इतनी समझदारी दिखाई है कि Congress को बिहार से पूरे सिरे से काट कर फेंक दिया है। आज Congress का बिहार में कोई नामो निशान नहीं है। प्रशांत किशोर ने आगे कहा कि Congress ने जो बिहार में गलती की उसका पूरा खामियाजा उसे भुगतना होगा और बिहार में Congress साल 1990 तक रूलिंग पार्टी हुआ करती थी और आज Congress का पाँच प्रतिशत वोट भी बिहार में नहीं है। बिहार में 1990 के बाद से जो तीन दल हैं जो पिछले बत्तीस सालों से बिहार को चला रहे हैं और वो हैं लालू, नीतीश और बीजेपी। तो इन तीनों पर सवाल नहीं खड़ा करेंगे तो क्या शिवसेना पर सवाल खड़े करेंगे? प्रशांत किशोर ने आगे कहा कि गरीब की बात करने वाले ये लोग अभी बोल रहे हैं कि कर्नाटक में महिलाओं को तीन हजार रुपये देंगे। कर्नाटक की महिला ज़्यादा गरीब है या बिहार की महिला ज़्यादा गरीब है? अगर कर्नाटक की महिला को तीन हजार रुपये मिलना चाहिए तो Congress के लोग बिहार में सरकार में शामिल हैं, तो ज़रा बताइए कि बिहार की महिलाओं को क्यों नहीं एक हज़ार रुपये भी दिलवा रहे हो। बता दें कि जिस तरीके से प्रशांत किशोर लगातार यह दावा कर रहे हैं कि Congress का जो है अब साफ सुथरा हो चुका है बिहार से, कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव के बीच एक बड़ा स्टेटमेंट है, क्योंकि जिस तरीके से Congress लगातार संघर्ष कर रही है बिहार में और कहीं ना कहीं अब देखना दिलचस्प होगा कि लोकसभा चुनाव में क्या प्रशांत किशोर जो दावा कर रहे हैं कि अब पाँच प्रतिशत भी वोट जो है वो बिहार में नहीं बचा है Congress का, क्या ये बातें सच होती हुई नजर आएंगी? फिलहाल बिहार और Congress को लेकर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।